नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि अगर पुलिस मुठभेड़ में पुलिस के द्वारा अगर किसी का एनकाउंटर कर दिया जाता है तो उस पर Supreme Court के क्या गाइडलाइंस हैं, उनके क्या आदेश हैं, या फिर एनएचआरसी यानी नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, इनके क्या आदेश, क्या गाइडलाइन हैं, क्या दिशा निर्देश हैं, इन तमाम बातों को हम जानने वाले हैं। ये मुद्दा जो है वो चर्चा में क्यों आया अभी हाल ही में? अभी आपको पता है Atiq Ahmed का जो बेटा है Asad Ahmed, और है क्या था और Asad Ahmed, और Asad Ahmed का जो एक साथी था Ghulam Hussain, इन दोनों की पुलिस मुठभेड़ में जो उत्तर प्रदेश की Special Task Force है उन्होंने एनकाउंटर में इन दोनों की हत्या कर दी। तो ये जब हत्या हुई तो बहुत सारे लोगों ने हाय हाय का नारे लगाने स्टार्ट कर दिए, देखिए देखिए डेमोक्रेसी का अंत हो गया। तो यहाँ पर Supreme Court के क्या गाइडलाइंस है हम उनके ऊपर नजर मारने वाले हैं। हाँ, वो हाय हाय के नारे लगाने वाले कभी ये नहीं देखेंगे इन्होंने क्या कर दिया था, ये पुलिस पर गोली चला रहे थे कि नहीं चला रहे थे, क्या इनके द्वारा गोली चलाई गई तो उस पे पुलिस पे कितना नुकसान हुआ, वो इन सब चीज़ों को नहीं देखेंगे। लेकिन हाँ, पुलिस ने किसी को मार दिया है तो वहां पर बड़े हाय हाय के नारे आ जाते हैं। फिर वो आते हैं कि डेमोक्रेसी का अंत हो गया है। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये होगी न्यूज़ आपके सामने, Atiq Ahmed का बेटा जो वो Asad Ahmed वो मारा गया। साथ ही साथ आपको ये भी पता है Atiq Ahmed और Atiq Ahmed का जो भाई है इन दोनों की भी हत्या हो चुकी है। तीन लोगों ने इनको गोली मार दी सरेआम, मतलब पुलिस की प्रेजेंस में, वहाँ पर मीडिया भी थी, इनके इनसे सवाल जवाब हो रहे थे, इन सब चीज़ों को लेकर वहाँ पर उनको गोली मार दी गई। अब यहाँ पर जो है Atiq Ahmed की जब मृत्यु हुई, Asad Ahmed की जो मृत्यु हुई, उसके ऊपर मैंने कहा ना डेमोक्रेसी की दुहाई देने वाले सामने आए ट्विटर पर और उन्होंने कहा देखिए ऐसा ऐसा हो गया, ये तो डेमोक्रेसी का अंत हो गया। अंत होने के बाद अब यहाँ पर बोल रहे हैं कि देखिए ये यहाँ पर कोई भी लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था ही नहीं रही है, हर कोई यहाँ पर गोली मार के चला जा रहा है, पुलिस जो है वो अपने मनमानी ढंग से काम कर रही है। ये सारी तमाम बातें जो है वो पॉलिटिशियन अपनी राजनीति खेल रहे हैं वहाँ पर। इनके ऊपर हम कम जाएंगे, लेकिन एक तरीके से मैं बात कहना चाहूँगा कि डेमोक्रेसी का अंत तब नहीं हो गया था जब इस इंसान को पार-, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुना गया। यानी सुनिए, सोचिए ये सांसद था, इसके अलावा ये विधायक बहुत टाइम तक रहा, इसके पास पावर रही, तो इसने कितनी मनमानी की, सौ से ज़्यादा केस इस इंसान के ऊपर चल रहे थे, कितने लोगों के ऊपर इसने जातियाँ कर दी, डरा धमका कर ये अपनी जो इलेक्शन जीतता था। तो आज की डेट में वो कोई नहीं बोल रहा कि इन्होंने क्या काम कर रखा था, तब डेमोक्रेसी का अंत नहीं था क्या। खैर, जो एनएचआरसी है और सर्वोच्च न्यायालय, इन दोनों ने यहाँ पर कुछ गाइडलाइंस दे रखी हैं। अगर एनकाउंटर होता है तो वहाँ पर जो लॉ एजेंसी है उनको क्या-क्या चीज़ों का पालन करना पड़ता है, इन सब चीज़ों को हम जानेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम तो जानते हैं, जानना चाहेंगे कि Supreme Court ने क्या कहा एनकाउंटर के ऊपर। देखिए, तेईस सितंबर दो हज़ार चौदह के टाइम जब उस वक्त भारत के सीजेआई यानी कि chief justice of India Ram Lodha थे, और वहाँ पर उनके साथ एक और जज थे रोहिंटन रोहिंटन फली नरीमन, इन दोनों ने एक विस्तृत कहेंगे कि दिशा निर्देश यानी कि गाइडलाइन जो वो जारी की थी, जिसमें 16 बिंदुओं के ऊपर मेन फोकस डाला गया था। अब यहाँ पर उन्होंने कहा था कि मौत के मामलों में पुलिस मुठभेड़ की जांच के मामले में मानक प्रक्रिया के रूप में संपूर्ण प्रभावी और स्वतंत्र जांच होनी चाहिए, ये बात बोली थी। इसके अलावा एक एफआईआर भी जो है वो दर्ज की जाएगी, ये बात भी निकलकर सामने आई थी। एक आ, मतलब कि केस हुआ था People's Union for Civil Liberties versus State of Maharashtra, तो यहाँ पर एक तरीके से अनिवार्य कर दिया गया था कि रजिस्ट्रेशन की जाएगी, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट यानी एफआईआर जब वहाँ पर दर्ज की जाएगी। तो ये हो गई Supreme Court ने बोली हुई बातें। और Supreme Court ने क्या कह रखा है, देखिए Supreme Court ने बोला है कि जो है पुलिस कार्रवाई के दौरान अगर किसी की मौत होती है तो अनिवार्य रूप से यानी वहां पर एक मैजिस्ट्रियल जांच होगी, मैजिस्ट्रियल लेवल पे एक जांच की जाएगी। उस जांच में जो भी मरा है, जैसे कि Asad Ahmed मर गया, Asad Ahmed मरा है तो उसके निकटतम परिजन को वहां पर अनिवार्य रूप से उस जांच में शामिल किया जाना चाहिए, उसके भी व्यू पॉइंट जाने जाएंगे। तो वहां पर उसके बाद क्या होगा कि ऐसा हर मामला जहां पर पुलिस के खिलाफ आयोग का आरोप लगाते हुए शिकायत दर्ज की गई है, तो वहां पर क्या किया जाएगा, उनको एक गैर इरादतन इरादतन हत्या का एक संज्ञा मामला बनता है। गैर इरादतन हत्या मतलब कि अब भैया Special Task Force है, उनकी कोई इरादा थोड़ा था उनका मामला, भाई वो भाग रहे थे, उनके ऊपर गोलियां चला रहे थे, वो क्रिमिनल थे, उनकी कोई पर्सनल रंजिश भी नहीं थी STF की उनके साथ। तो वहां पर इन सब चीज़ों का मामला बनता है और उस चीज़ को देखते हुए मतलब आर जो आईपीसी है उनकी जो एक उपयुक्त धाराएं हैं उनके तहत जो है वो वहाँ पर मामला या कहेंगे कि एफआईआर जो वहाँ पर दर्ज की जाती है। अदालत ने अपने एक फैसले में यह भी कहा था कि जो criminal code of criminal procedure 1973 है उसका सेक्शन 176 उसके तहत ये भी जांच की जाएगी कि जो पुलिस ने बल का प्रयोग किया वो न्यायोचित था या नहीं था, जो कार्रवाई उन्होंने की वो वैध थी या नहीं थी। यहाँ पर इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अदालत ने कहा कि जांच के बाद जो सेक्शन 190 के तहत जो भी क्षेत्राधिकारी एक मैजिस्ट्रेट के अंडर आते तो उसको वो रिपोर्ट भी भेजी जाएगी। और दिशा निर्देश में यह भी कहा गया कि जब भी पुलिस आपराधिक गतिविधियों या गंभीर अपराध से संबंधित कोई भी गतिविधि के मामले में उनको खुफिया जानकारी मिलती है तो इसे किसी रूप में या किसी इलेक्ट्रॉनिक जो भी कम समझे मतलब उसको लिखित रूप में उनको मतलब जमा किया जाएगा कि भी हमें यहाँ से वो जो जानकारी मिलेगी। अब ये जो जानकारी मिली इसके आधार पर पुलिस जब वो ऑब्वियसली कार्रवाई करने के लिए आगे जाएगी। कार्रवाई हुई, कार्रवाई के अंदर मुठभेड़ हुई, मुठभेड़ में पुलिस पार्टी ने क्या किया, फायर आर्म्स यानी कि गन यूज की, गन यूज की तो परिणाम स्वरूप किसी की मौत होगी। जैसे ही अगर किसी की मौत हो जाती है तो सेक्शन 157 के तहत अदालत के अंदर बिना देरी किए एफआईआर जो है वहां पर दर्ज की जाएगी। मुठभेड़ में एक स्वतंत्र जांच के प्रावधान जो है वो वहां पर सूचीबद्ध किए गए हैं, जिसमें बोला गया है कि सीआईडी या फिर कहें कि एक अन्य पुलिस स्टेशन, अन्य पुलिस स्टेशन बोले तो भाई STF के द्वारा ये काम किया गया। अब STF के अलावा किसी एक पुलिस, अन्य पुलिस स्टेशन के द्वारा एक टीम का गठन किया जाएगा। इस टीम के अंदर मान लीजिए कोई ए अधिकारी जो है वो मेन रखा गया है यहाँ पर ए अधिकारी, और जो STF था उसके अंदर स्पेशल टास्क फोर्स के अंदर कोई बी अधिकारी था, तो ये जो ए अधिकारी है वो बड़ा होना चाहिए लेवल में बी से, तो ये बात बोली गई है। इसके अलावा अदालत ने बोला कि देखिए हमने जो भी दिशा निर्देश दिए हैं उनको पूरे भारत में एक आर्टिकल 141 के तहत जैसे लागू होता है उसी रूप में इनको घोषित किया जाए। ऐसा नहीं है कि कोई पुलिस वहां पर बोला गया कि किसी दूसरे राज्य में हम तो ये नहीं मानेंगे, भाई ये जो Supreme Court ने बोला है ये हर जगह लागू होंगे। ये 141 के तहत आर्टिकल कहता है। 141 आर्टिकल क्या कहता है? कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल ये कहता है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित कानून भारतीय क्षेत्र के अन्य सभी अदालतों पर बाध्यकारी होंगे। ऐसा नहीं है कि कोई बोल दे किसी भी राज्य का सर्वोच्च सर्व, मतलब कि उच्च न्यायालय कि हम ये नहीं मानेंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता यहाँ पर। तो ये सब चीज़ें बोली गई हैं। अब यहाँ पर Supreme Court ने एनएचआरसी के ऊपर क्या बोला है? एनएचआरसी की भागीदारी के ऊपर Supreme Court ने बोला कि देखिए ये कोई आवश्यक नहीं है कि उनको बोलें हम, मतलब कि जब तक कि स्वतंत्र और निष्पक्ष जांच हो रही है वहां पर कोई भी हमें डाउट नहीं है तो उनको बस एक इंफॉर्मेशन दे दी जाए एनएचआरसी को या फिर राज्य के एनएचआरसी को वहां पर, राज्य के ह्यूमन राइट्स को वहां पर जो है वो इनके बारे में जानकारी भेज दें। इन दिशा निर्देश के तहत शीर्ष अदालत ने उत्तर प्रदेश के जो गैंगस्टर विकास दुबे की हत्या की जांच करने के दिशा निर्देश दिए थे। 2020 में आपको पता है कि पुलिस कर्मियों द्वारा मध्य प्रदेश से लाया जा रहा था, जिस दौरान उसने कथित तौर पर भागने की कोशिश की थी और भागने के दौरान उसको गोली मार दी गई थी। इससे पहले एनएचआरसी ने उन्नीस सौ सत्तानवे में उन मामलों के लिए दिशा निर्देश दिए थे जहां पर पुलिस मुठभेड़ में मौतें हुई थी। तो ये हो गई आपके सामने Supreme Court ने जो व्यू बोला है कि एक टीम का गठन होगा, उस टीम में एक अधिकारी होगा, कहाँ पर किस सेक्शन के तहत जो है एफआईआर जो है वो वहाँ पर दर्ज की जाएगी, ये तमाम बातें हैं। अब इसके अलावा एनएचआरसी क्या कहती है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन क्या कहता है? देखिए नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ये कहता है, 19 मार्च 1997 की बात है, उस वक्त जो है वो उनके चीफ हुआ करते थे पूर्व सीजीआई एम एन वेंकटाचलैया। वहां पर उन्होंने मुख्यमंत्री को लिखा था कि एनएचआरसी को जनता और जो एनजीओ है उनसे शिकायतें मिल रही हैं कि पुलिस द्वारा जो है फर्जी मुठभेड़ों की घटनाएं बढ़ रही हैं और पुलिस आरोपियों को मार रही है, बावजूद उसके कि उनके ऊपर कोई उचित कार्रवाई होनी चाहिए थी, उनके ऊपर उचित सही ढंग से कोई कार्य किया जाना चाहिए था, उनके अधीन करने के बजाय वो उनको गोलियां मार रही हैं। अब यहाँ पर देखिए, अब एक बहुत बड़ा डिबेटेबल इशू आता है कि आपने देखा कि Asad Ahmed की मृत्यु हो गई या Atiq Ahmed की मृत्यु हो गई, Atiq Ahmed के भाई की मृत्यु हो गई, उसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं सपोर्ट मिलता जा रहा है इस चीज़ को कि कहा कि हाँ ये सही किया, पुलिस ने सही किया। तो अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पुलिस ने कोई गलत किया, लेकिन आप चीज़ देखिए ये सब चीज़ें कब सामने आती हैं, कब हम किसी चीज़ को एक तरीके से एडमायर करना लग जाते हैं। हमारी न्यायिक प्रणाली इतनी ज़्यादा कमज़ोर है जिसके लिए हम पुलिस तंत्र को एक तरीके से सोचते हैं कि हाँ इन्होंने ऑन द स्पॉट जो है वहाँ पर न्याय कर दिया। ये सब चीज़ें देखने को मिल रही हैं जिससे कहीं ना कहीं हमारी जो न्यायिक व्यवस्था है उसके ऊपर सवाल उठने लाजमी है।
हमारे कानूनों के तहत पुलिस को किसी अन्य व्यक्ति के जीवन को छीनने का कोई अधिकार नहीं दिया गया है और यदि अगर पुलिसकर्मी ऐसा कोई काम करता है, व्यक्ति को मारता है, तो उस दौरान उसके ऊपर गैर इरादतन हत्या का आरोप जो है वो लगाया जाएगा। अपराध करते हैं, चाहे वह हत्या उन्होंने अपराध हो या नहीं, जब तक साबित नहीं हो जाए तब तक उसके ऊपर कानून के में अपराध नहीं होगा। मतलब एक गैर इरादतन हत्या अपराध करता है, मतलब उसकी कोई इरादा नहीं था लेकिन वो करना पड़ा, ऐसी सिचुएशन थी, ऐसी कंडीशन थी, या उसकी कोई पर्सनल रंजिश नहीं थी वहाँ पर। इसके अलावा एनआरसी ने एनएचआरसी ने सभी राज्यों और जो भी यूनियन टेरिटरी है उनको ये सुनिश्चित करने के लिए कहा कि पुलिस उन मामलों में दिशा निर्देश का पालन करे जहां पर मुठभेड़ में मौतें हुई हैं। इनमें मुठभेड़ में हुई मौतों के बारे में प्राप्त सभी जानकारियों को एक उचित रजिस्टर में दर्ज किया जाना चाहिए और राज्य सीआईडी जैसे स्वतंत्र एजेंसियों द्वारा इसकी जांच के प्रावधान भी शामिल हैं। अब इसके अलावा एनआरसी एनएचआरसी क्या कहती है, इन्होंने जो अपनी गाइडलाइंस उसमें बोला कि पर्याप्त सूचना को एक संज्ञेय अपराध के संदेह के लिए पर्याप्त माना जाएगा और यह पता लगाने की कोशिश की जाएगी कि यदि कोई अपराध किया गया था और जिसके द्वारा किया गया था कि भाई वो मौत की ओर ले जाने वाली कौन से तथ्य थे, कौन सी परिस्थिति थी जिनको जिनके कारण ये सब चीज़ें हुई हैं, उन, उन सब चीज़ों को तत्काल में समझा जाएगा। दिशा निर्देश में यह भी कहा गया कि मृतक के आश्रितों को मुआवजा देने पर विचार किया जा सकता है जहां पर पुलिस अधिकारियों को दोषी ठहराया जा सकता है और जांच के बाद मुकदमा चलाया जा सकता है। 2010 में एनएचआरसी के उस वक्त जो चीफ हुआ करते थे जीपी माथुर, उस टाइम में एक संशोधन किया गया था जिसमें बोला गया था कि 48 घंटे के भीतर एक वरिष्ठ यानी कि आप समझिए सीनियर सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस या फिर सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस के द्वारा जो है वहाँ पर एक जांच की जाएगी जहाँ पर भी मौत होती है तो उनको रिपोर्ट दी जाएगी। मुठभेड़ हुई, मुठभेड़ के तीन महीने बाद एक दूसरी रिपोर्ट जो है एनएचआरसी को भेजी जानी चाहिए जिसमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट होगी, जांच रिपोर्ट होगी, पूछताछ के निष्कर्ष हैं, ये सब चीज़ें जो है वो शामिल की जाएंगी। तो ये हो गया आपके सामने जो Supreme Court है, जो एनएचआरसी है, वो एनकाउंटर पे क्या कहती हैं, इन तमाम बातें जो है वो आप लोगों को इसमें समझाई गई हैं। उम्मीद करता हूँ कि जो भी आप लोगों को यहाँ समझाने की कोशिश की गई है वो आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आया है नहीं आया है वो मुझे कैसे बता सकते हैं, ऑब्वियसली लाइक करके, नहीं आया है तो आपके सामने डिसलाइक तो मत करना, कमेंट सेक्शन ओपन है, बता देना कि आपको क्या समझ नहीं आया, डेफिनेटली आपको वहाँ पर रिप्लाई किया जाएगा। और ज़्यादा कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो भाई साहब वीडियो को लाइक करें, इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर भी कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शन हैं आपके सामने आपका प्यार हम तक पहुंचाने के लिए। तो बस आज के लिए इतना ही था, आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।